Uday India, Uday India.
नमस्कार, uday india digital में आपका स्वागत है। हम आपके लिए लेकर आए हैं साप्ताहिक राशिफल। तो शुरू करते हैं इस सप्ताह यानी 22 से 28 मई का भविष्य बताने का सिलसिला। इस सप्ताह वृष सूर्य वृष राशि में, बुध गुरु राहु मेष राशि में, शुक्र मिथुन राशि में, मंगल कर्क राशि में और केतु तुला राशि में, शनि कुंभ राशि में, चंद्रमा मिथुन, कर्क, सिंह और कन्या राशि में गोचर करेंगे। अब बात करते हैं सबसे पहले यानी कि मेष राशि की। इस सप्ताह सोमवार मंगलवार को मान सम्मान बढ़ेगा, प्रतिष्ठा बढ़ेगी, आपको छोटों से सहयोग प्राप्त होगा। बुधवार गुरुवार घरेलू काम की अधिकता रहेगी, स्वादिष्ट भोजन प्राप्त होगा, वात विकार बढ़ सकता है। शुक्रवार शनिवार आपके बुद्धि कौशल से राहत मिलेगी, आपको संतान से सहयोग प्राप्त होगा। शुक्रवार शनिवार पुराना ऋण प्राप्त हो सकता है, शत्रु कमजोर होगा। लाल मिर्च का दान करें। वृष राशि के जातकों के लिए सोमवार मंगलवार आय में वृद्धि होगी, परिवार का सहयोग प्राप्त होगा, स्वादिष्ट भोज्य पदार्थ मिलेंगे। बुधवार गुरुवार सामाजिक कार्यों में आपकी भागीदारी बढ़ेगी, उससे आनंद आएगा। शुक्रवार शनिवार को माँ के स्वास्थ्य का ध्यान रखें, अधिक खान पान से बचें, घरेलू विवाद से बचना है। रविवार को राजनीतिक व्यक्तियों की जनता में लोकप्रियता बढ़ेगी, संतान के उत्कृष्ट कार्यों से आपका मनोबल बढ़ेगा। घी, बटर, मक्खन का दान करें और ज़्यादा अच्छा रहेगा। मिथुन राशि के लिए सोमवार मंगलवार चारों ओर से आनंद और सफलता मिलेगी, प्रबल आत्मबल से सभी कार्य सफल होंगे। बुधवार गुरुवार को आर्थिक लाभ होगा, आय बढ़ेगी, कर्मचारियों का सहयोग मिलेगा। शुक्रवार और शनिवार को आपके कार्य की प्रशंसा होगी, लोग आपकी सलाह लेने आएंगे। रविवार को विवाद से बचें, वात रोग से परेशानी हो सकती है। मसाले का पिसा हुआ धनिया दान करें और ज़्यादा अच्छा रहेगा। कर्क राशि के लिए सोमवार और मंगलवार को खर्च बढ़ेगा, छोटी यात्रा होगी, पड़ोसियों से विवाद से बचना है। बुधवार गुरुवार आपकी मनोकामना के अनुसार पूर्ण कार्य होंगे, सकारात्मक विचार आएंगे, कार्य बढ़ेगा। शुक्रवार शनिवार आपके किए हुए कार्यों से आर्थिक लाभ अर्जित होगा, धन का संचय होगा। रविवार को आपकी कीर्ति बढ़ेगी, साबूदाने का दान करें और ज़्यादा लाभ प्राप्त होगा।
सिंह राशि के लिए साप्ताहिक राशि यह है कि सोमवार मंगलवार को बड़ों का सहयोग मिलेगा, धन का लाभ अर्जित करेंगे, रिश्तों की कीमत बढ़ेगी। बुधवार गुरुवार मानसिक अशांति हो सकती है, फिजूल खर्ची बढ़ सकती है। कर्मचारियों पर अपनी वाणी वाणी से नाराजगी जाहिर ना करें। शुक्रवार शनिवार आपको आनंद के समाचार मिलेंगे, सभी कार्य संपादित होंगे। रविवार को आय बढ़ेगी, परिवार का साथ मिलेगा। गेहूं के आटे का दान करें। कन्या राशि के लिए सोमवार मंगलवार कार्यालय में शानदार तरीके से कार्य होंगे, कार्य कुशलता का लोहा सभी मानेंगे। बुधवार गुरुवार को आपको हर क्षेत्र से लाभकारी समाचार मिलेंगे, लाभ होगा। शुक्रवार शनिवार आपका खर्चा बढ़ेगा, जिससे चिंता रहेगी, सिर में दर्द हो सकता है। रविवार के दिन समस्त खुशियों का दिन रहेगा। हरी सब्जी हरे धनिया का दान करें और ज़्यादा लाभ होगा। तुला राशि का सोमवार मंगलवार को भाग्योदय होगा, अचानक से सफलता अर्जित करेंगे। गुरु की सलाह लाभकारी साबित होगी। बुधवार गुरुवार आपके कामों से जोरदार गति मिलेगी। शुक्रवार शनिवार लाभदायक समय है, आपके कार्यों से लाभकारी सफलताएं प्राप्त होगी। रविवार को मन की प्रसन्नता और मनोविनोद पर खर्च करेंगे। छोटी इलायची बड़ी इलायची का दान करें और ज़्यादा लाभ होगा। वृश्चिक राशि के लिए सोमवार मंगलवार स्वास्थ्य की चिंता रहेगी, थकान आलस्य कमजोरी रहेगी, गुप्त ज्ञान हासिल होगा। बुधवार गुरुवार को मन प्रसन्न रहेगा, कार्य की प्रगति से संतुष्ट होंगे, धर्म की भावना रहेगी। शुक्रवार शनिवार कार्यों पर ध्यान लगेगा, कार्यालय में शानदार काम होंगे। रविवार को लाभार्जन करेंगे, लाभ हासिल होगा, बुजुर्गों का आशीर्वाद मिलेगा। सौंफ और जीरे का दान करें और ज़्यादा लाभ होगा। धनु राशि के लिए सोमवार मंगलवार भागीदारी और जीवन साथी का शानदार सहयोग सभी कार्यों को सफल बनाएगा। बुधवार गुरुवार मानसिक अशांति रहेगी, सिर में भारीपन तनाव रह सकता है। शुक्रवार शनिवार आपके सलाहकारों की सहायता से सफलता के दरवाजे खुलेंगे, उत्साहजनक कार्य होंगे। रविवार को कार्यों में व्यवस्था, व्यस्त, व्यस्तता रहेगी। हल्दी का दान करें और अधिक लाभ होगा। मकर राशि के लिए सोमवार मंगलवार को चिंता रहेगी, परंतु कोई पुराना बकाया वापस भी मिल सकता है। नौकरी में तनाव हो सकता है। बुधवार गुरुवार को सभी का सहयोग मिलेगा और कार्यों को गति मिलेगी, आनंद रहेगा। शुक्रवार शनिवार पुरानी बीमारी उभर सकती है, मन अशांत हो सकता है। रविवार को सभी समस्याएं समाप्त होंगी, जीवन सुगम होगा। नमक का दान करें और ज़्यादा अच्छा होगा।
कुंभ राशि के लिए सोमवार मंगलवार को संतान का सहयोग और सफलता मिलेगी। आपकी बुद्धि से सभी काम बनेंगे। बुधवार और शुक्रवार गुरुवार को शत्रुओं के विवाद से बचना है, कर्ज किसी को नहीं देना है। शुक्रवार शनिवार आगे आकर लोग आपकी सहायता और सहयोग करेंगे। मन प्रसन्न होगा, जोरदार काम होंगे। रविवार थकान रहेगी, आराम करें, राई के दानों का दान करें और अधिक लाभ होगा। मीन राशि के लिए सोमवार मंगलवार आपको खुद पर काबू करना है, नहीं तो परेशानी होगी। व्यापार करें तो अच्छा रहेगा। बुधवार गुरुवार आपको बच्चों की सफलता आनंदित करेगी, आपको गर्व महसूस होगा। शुक्रवार शनिवार शत्रुओं पर आपकी बुद्धि से विजय प्राप्त करेंगे, कर्जा कर, आपको कर्जा चुकाने में मदद मिलेगी। रविवार को जीवन साथी के साथ उचित समय व्यतीत होगा। चने की दाल का दान करें। तो यह था राशि 22 मई से 28 मई तक का। uday india पर हम आपको इसी तरह हर सफर हर सप्ताह राशिफल बताते रहेंगे। धन्यवाद।